आईये बात करते हैं नेक्सत कॉलर से, जी नमस्कार, स्वापत है आपका जी मैं सूंतोज बात कराँ रहाँ कहां से? जी मैं बात कराँ बाला से ठीक है संतोज जी आपका सवाल? मैं भाल की डाइट के बाराम बंसाहरता था की इंसाए जए जाएoring को अघिंजर बताते है परोटीन पुरे तरीकी से आप आए जाए बाल आपके उतर रहे हैं या आपकी मिजिस के मेरे उतर रहे हैं अच्छा का आजए कि बाल्यों की सुरक्षा में कई चीजें हैं एक तो प्रोटीन का अस्तामाल जरूरी है और विटामिन E का इस्तेमाल जरूरी है और ऐसे जो आते हैं शेम्पू या साबून उन से जरा कम इस्तेमाल किया करें नजला खांसी बलगम है तो उसका इलाज करें अगर वो नहीं है तो फिर दोगे एक आता है गौन मौरिंगा सफेद गौन मौरिंगा सफेद याद रखें लाल वाला नकली होता है तो कोई भी लाल लेका अगर खाएगा तो मैं जिम्मेदारी नहीं लेता गौन मौरिंगा सफेद आदा गिराम रोजाना पानी में मिलाकर पी लिया करिये और अगर आप रईस हैं तो ये एक नारियल पानी मिलाकर पी जे आदा गिराम रोजाना आप देखेंगे बाल ऐसे जिसे मेरे बाल है अभी बुड़ापे में भी तो यह आपको लगातार कई महीने लेना चाहिए दिल्ली से ही अगले कॉलर हैं मोती रानी हमारे साथ स्वागत है आपका अधा जी बुलिया आपका सवाल हकीम जी से वजाए भी बात आपकी बात हो रही है आदा जी हादा नमस्का राक्सान अधा नेरे पाव में बहुत जलन होती है पाव के तल्ले में वैसे मेरे दोनों गुट्रों के आपरेशन हुए हुए हैं तो फिर भी दरब होती है गुट्नों में न उचते बैठते समने होती है चलने में नहीं होती है क्या उर्मर है आपकी की कि इरी 70 है कि देखिए मुझे तो जब अच्छा लगता जब ऊपरेशन से पहले आपकी हमारी बात होती है द कैप्सूल टी केर, टी फो टाइगर, सुबा शाम लिया करें, टाइम लगेगा, और खाने के बाद और नाश्टे के बाद आप इसे एक एक लिया करें, पानी से, या बगर चेर्बी के दूस से, शुगर नहीं है, तो जूस से भी ले सकते हैं, किसी से फाइदा करेगा, और व हमारे लिए बहुत ही सम्मानिय हैं, हम से हमारे बुदूर्ग हैं, और ये इस्तमाल कर सकते हैं, यसे के साथ अगले कॉलर राजिस्तान से हैं, ओमा जी हमारे साथ, स्वागत है आपका, जी बोलिए, या जी, मैं ये कह रही हूं, मुझे गैस बहुत होती है, टाश्टर साम ये पास नहीं होती हैं तो गैस पास नहीं होने से दर्द बहुत होती है, काम क्या पीओ मैं, बहुत दर्द होती है, उमर बता दीजे, पैसक साथ, ठीकी ठीकी, चैदिकी बड़ा अच्छा घरे लिए नस्खा है, अगर आप खुद बना लें, तो बहुत अच्छा है, इक आता है, नमक जैतून, जैतून का जिसका तेल आता है उसका नमक भी आता है, ये रसायन को कहते हैं, रसायन जैतून को, नमक जैतून आसान लेंग्वेज में कहते हैं, इसे इंगलिश में ऐस्टेक जैतून भी कहते हैं, यानि उससे दवा निकाल ली जाती है, जो नमक के रूप में होती है लेकिन नमकीर नहीं होती है अब इसे आप उसमें मिला दिए सो ग्राम डेव सो ग्राम जो मैंने आपको बताया निसका और इसको घर में पॉडर बना के आदा आदा चमच खाने से पहले दो या तीन बार ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपको वर्शों पुरानी बीमारी बहुत जल्द ठीक होना मुम्किन अगली कॉलन है कानपुर से शगुफता हमारे साथ स्वागत है आपका हालो हाँ मेरे जाइन जाइन वह अगर कि बड़ी दुकान पर देखेंगे तो गौन्द मौरिंगा सफेद लिख लीजे गौन्द मौरिंगा सफेद ये आप सो दो सो गिराम बस खरीद लीजे और इसको आदा गिराम रोजाना दूद में या पानी में डाल कर मिलाकर पी लिया करिए अगर आपको कुछ ऐसा हो के मीठा डालना हो भी मिला सकते हैं स्वाज स्वागत है आपका मैं मुझे आखों की पाउलर में अच्या क्या दिक्कत है आखों में मेरे आखों का नंबर प्लस में है मुझे डॉक्टर से पूछना था कि मतलब क्या यह ठीक हो सकता है पूरी तरह से जी जी हाँ देखिए अभी शाद फाइदा भी आपको हो जाए और जिनकों भी आखों की परिशानी है बच्चे या बड़े उनके लिए या दिमाग की कोई परिशानी है तो इसमें एक डाइट आप इस्तमाल करें देखिए यह जो गाजर होती है यह बड़ी घजब की चीज़ है गाजर का हलुआ काया करें और बहुत जादा प्राबलम है तो गाजर का जूस पिया करें और भी जादा प्राबलम है तो एक गलास गाजर का जूस और उसमें अधा ग्राम गौन मौरिंगा सफेद सफेद याद रखना सफेद वाला लेना यह बहुत अच्छा होता है और य जाते हैं अक्सर नकली होते हैं लाल वाला या ऐसा तो गौन मौरिंग और सफेद आधा ग्राम एक गलास गाजर के जी उसमें मिलाकर रोज पिया करें आपको फाइदा मुम्किन है पंजाब से अगले कॉलर है सपना हमारे साथ सपागत है सपना जी आपका पंजी नमस्कार इंदी नाकल अबनी है जी करिये बार बताइए जी बताइए तुस्री क्या कहने देगे लड़के आपके साल प्राजे न उसको न दग्टर जी काला पी लिया हो गया नो पाज़े ने आपके ने नामारे स्चाल पीलिया हो गया प्च्छी साल के बच्चे को हां जी कट्टी साल प्रोंबर है ठीक है दिखिए एक शिर्का आता है अलोवीरा का सिर्का शिर्का अलोवीरा का और वो तीन चम्मच पानी में डालके रोजाना एक बार या दो बार बच्चे को पिलाए करिए मुझे उम्मीद है उनको फाइदा मुम्किन है कि मालेगाओं से नेक्स्ट कॉलर है मोहन लाल जी हमारे साथ स्वागत है आपका आपिंजी दमस्ते जी जी अधा मोहन लाल जी मेरे उमर है 70 पतर साल है मेरे को अभी जा तकली बहुरी है कि मेरे जो तलुए है पाओं के तलुए है हम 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 जी समझ गया मैं और देखिए खूब ऐसी अपना ख्यार लखा करिए और एक आता है गौन सिया जिसे काला गौन भी कहते हैं और देखना वहां पर नकली बहुत मिलता है मैं लगा हूं मैं यह जायके में बहुत कड़वा होता है और यह अगर मिल जाया आपको सौदो सो ग्राम तो आप आधा आधा ग्राम सुबा और शाम पानी से बगार चरवी के दूस से या शूगर नहीं है तो जूस से भी ले सकते हैं ये सौदो सो ग्राम खतम होने से पहले आपको रोग मुप कर सकता है अगले कॉलर है हरीज जी हमारे साथ स्वागत है आपका हलो है अंजी बोलिये हैं मेड़नी मैं स्वांधी बढ़ी पील होती है मुझे जी कमजोरी बहुत फील होती है अगर आप अभी भी ये चाहते हैं कि हमारी आखरी सांस तक सेहत और तंद्रुस्ती के साथ है तो आपको चाहिए कि माजून अखरोट प्राश रोजाना एक खुराक या दो खुराक लिया करें पानी से पानी से लें बगैर चर्बी के दूस से लें और रोजाना लिया करिये ये तवानाई और बुजर्गों के लिए सोना साबित हो सकता है यूपी से उत्तम मिश्रा जी हमारे साथ जुड़ गए है स्वागत है आपका हान जी बोले बोले जी मैं ये बोलना हूं मैटम कि मुझे पेट में राइट सा बना रहता है कब से है ये दर्द दर्द नहीं मन दो कुछ भारी पंसा रहता है भारी भारी सा रखता है ये कुछ रखा हुआ है अच्छा और कोई तकलीफ एज एज बता दीए दी चलिए आपकी एज 35 साल हमने बोल दी आप नहीं बताते तो 35 से 40 साल आपकी उमर है और वैसे तो 22 साल से ज्यादा के लोग इस नसके को ले सकते हैं जो मैं बताने जा रहा हूं देखिए अच्छा नसका है एक बहुत काम्याब है और देखिए आमला सुका मिलता आमला 200 ग्राम अँ मेथी 200 ग्राम सौफ 200 ग्राम ये लीज़े और घर में पौडर बनाएए और नमक नमक आता है जिसे रसाइन भी कहते है स्वागत है आपका पैर में दुखता है और होता है पैर दुखता है आपका आफरीन आपकी एज कितनी है और कब से दुखता है और एक तो आपके घर में यह सा वेस्टन ट्वाइलेट होना चाहिए अगर आप बहुत महनत करते हैं तो अगर जाडू पहुचा करना पड़ता है तो कुछ दिन के लिए मत करिए तो इससे भी ठीक हो सकता है आपका पैर और अगर दवा की जरुवत पड़े तो आप कैप्सूल टी केर लगातार सुबह-शाम खाएं महीना दो महीना तो इससे भी आपको फाइदा होना मुम्किन है यूपी से ही अगले कॉलर है आरके है नाइन एमेंटी और दूसरा यह है कि मैंने सिलिबिक्स का ओपेशन कराया था इसकी वादी दी प्यारों में बड़ी जन्यनार बगएर रहती है दो प्रॉबलम है एज क्या है आपकी 68 है 68 जी जी मिस्टर श्रीवास्तव वास्तव में जो आपरेशन आपने कराया है इससे पहले अगर आप मिलते तो आपरेशन की भी जरूत नहीं पड़ती देखिए एक निसका बता रहा हूं वो आप इस्तमाल कर सकते हैं एक आता है कैपसूल टी केर टी फोट टाइगर सुबा शाम लीज़े नाच्टे के बाद और वेस्टन ट्वालेट ये कुर्सी वालेट का आपको इस्तमाल करना है जब तक आप उस यानि जिन्दा हैं और ऐसे कोई भी कमर की डिस्का ऑपरेशन जिनन क कराया है अगर उनके घर में वेस्टन ट्वालेट हो तो आपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती दूसरा किड्नी के लिए बहुत आसान नसका है एक देखिए एक आता है नमक जैतून ये देखने में नमक जैसा और जायके में नमकी नहीं होता ये रसान जैतून भी कहते है इसे और आस्टेक जैतून भी कहते हैं ये देखने में बिलकुल नमक जैसा है इसका आधा गिराम सुबह एक गलास पानी में मिलाकर और एक लीबू भी निचोड़ लें इसमें और ये एक गलास पीएं और पीछे से दो गलास पानी और पीएं ऐसे आप सुबह और शाम दो असानी से निकाल सकता है